नीतीश कुमार की विपक्षी एकजुटता को राहुल गांधी ने हाईजेक कर लिया है। राहुल गांधी ने नीतीश कुमार जो जितना भी मेहनत नीतीश कुमार ने किया वो राहुल गांधी अब अपने पास रख लिए हैं। जिस तरीके से नीतीश कुमार हर राज्यों में घूम घूम कर उस राज्य के क्षेत्रीय पार्टी से मुलाकात कर रहे थे और उसके बाद सबको एकजुट करके पटना में मीटिंग किए, लेकिन जैसे ही मीटिंग बेंगलोर में हुआ राहुल गांधी ने पूरे विपक्षी एकजुटता को हाईजैक कर लिया है और अब सब लोग राहुल गांधी की बात मान रहे हैं, नीतीश कुमार की बात कोई सुन नहीं रहा है और इस बात का नीतीश कुमार को बहुत बुरा लग रहा है। नीतीश कुमार सोच रहे हैं कि हमने सारा कुछ किया, पूरी मेहनत मेरी, लेकिन अब मजा राहुल गांधी मार रहे हैं, नाम राहुल गांधी का हो रहा है, मेरी कोई चर्चा भी नहीं कर रहा। जब सब लोग कांग्रेस के विरुद्ध में खड़े थे उस वक्त मैं ही एक अकेला था जो ये कह रहा था कि नहीं, कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बनानी है, लेकिन अब राहुल गांधी की सब बात मानने लगे हैं, मेरी बात कोई सुन नहीं रहा है और कोई ये मानने को तैयार नहीं है कि मेरी अगुवाई में विपक्ष एकजुट हुआ है। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, आपको सब कुछ बताएंगे, लेकिन उसके पहले नमस्कार, मेरा नाम शशांक पांडे है, आप जनता जंक्शन पर मुझे देख रहे हैं, कैमरे के पीछे विशाल खड़े हैं। और अब हम आपको बताते हैं कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि नीतीश कुमार की विपक्षी एकजुटता को राहुल गांधी ने हाईजैक कर लिया है। राहुल गांधी अब किसी की बात नहीं सुन रहे हैं, अपनी बात जो है वो लोगों पर थोप रहे हैं, तमाम पार्टियों के ऊपर थोप रहे हैं। नीतीश कुमार को अब ऐसा एहसास हो रहा है कि मेरी अगुवाई में विपक्ष एकजुट हुआ था, मैंने मेहनत किया था, मैं हर राज्यों में घुमा था और सबको मनाया था कि कांग्रेस के साथ मिलकर हम गठबंधन बनाते हैं। सब लोग ना कर रहे थे, लेकिन मेरी अगुवाई में सबने हामी भरी और सब एक छतरी के नीचे आए। पटना में बैठक हुई, सब कुछ ठीक था, सब मेरा नाम ले रहे थे, लेकिन जैसे ही बैठक बेंगलोर में हुई, कांग्रेस शासित राज्य में बैठक हुई, तो राहुल गांधी ने पूरी बैठक को हाईजेक कर लिया और उसके बाद सब लोग राहुल गांधी की बात मानने लगे। पहला कारण तो यह है कि राहुल गांधी ने जो नाम दिया सब लोग उससे सहमत हो गए और तुरंत सबने कह दिया कि यही नाम रहेगा। लेकिन नीतीश कुमार ने तुरंत कहा कि ये नाम नहीं रहेगा, तो किसी ने नीतीश कुमार की बात नहीं सुनी, सबने राहुल गांधी की बात सुनी। और नीतीश कुमार को अब ये डर लग रहा है कि अगर सब कुछ राहुल गांधी करेंगे तो आखिर मेरी क्या जरूरत। नीतीश कुमार को एक कहावत भी याद आ रही है कि अब भइल बियाह तू करब का, अब तो सब कुछ हो गया है कांग्रेस के हिसाब से कि पूरा विपक्ष एकजुट हो चुका है, अब पूरा विपक्ष कांग्रेस की बात सुन रहा है, तो अब नीतीश कुमार की जरूरत क्या है विपक्ष में, और अब नीतीश कुमार खेल बिगाड़ सकते हैं। कुछ राजनीतिक विशेषज्ञ हैं, उनका मानना है कि नीतीश कुमार को ये बात इतनी बुरी लगी है कि अब वो चाहते हैं कि विपक्ष एकजुट हो ही नहीं। उनका कहना यह भी है कि नीतीश कुमार आने वाले समय में खेल बिगाड़ सकते हैं। नीतीश कुमार कांग्रेस को ही विपक्षी एकजुटता से साइड कर सकते हैं। वो तमाम पार्टियों से मुलाकात करेंगे और ये कहेंगे कि आपको कांग्रेस से दिक्कत थी, चलिए कांग्रेस को साइड किया जाए, और उसके बाद कांग्रेस को बाहर निकालकर खुद अगुवाई करेंगे। लेकिन अभी तो नीतीश कुमार ही अगुवाई कर रहे हैं और नीतीश कुमार ये भी कह रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं है, हम नाराज बिल्कुल नहीं है, हमको राजगीर आना था इसलिए चले आए। लेकिन वहां बैठक में तमाम लोग जो मौजूद थे वो बताते हैं कि नीतीश कुमार जब से बैठक शुरू हुई तब से लेकर अंत तक, जब तक नीतीश कुमार वहां से निकल ना गए तब तक उनके चेहरे पर मायूसी थी। पहली मायूसी तो ये थी कि कांग्रेस शासित राज्य में एक ऐसा पोस्टर लगाया गया जिसमें नीतीश कुमार का विरोध हुआ। उसके बाद किसी भी पोस्टर पर नीतीश कुमार की तस्वीर नहीं थी। उसके बाद नीतीश कुमार होटल में गए तो उनकी कुर्सी पर राहुल गांधी को बैठा दिया गया। इन तमाम चीज़ों को देखकर नीतीश कुमार नाराज थे और फिर नीतीश कुमार बिहार चले आए और बिहार आए तो एक दिन तक किसी से उन्होंने बात नहीं किया और अब बात कर रहे हैं तो कह रहे हैं कि मुझे किसी बात की नाराजगी नहीं है, मुझे बस इतना ही कहना है कि इंडिया और एनडीए एक जैसा लगता है तो मैंने वो बात कह दिया है, लेकिन अब सब लोग उसी में हामी भर रहे हैं तो कोई बात नहीं। यानी नीतीश कुमार दबे जुबान में ये कह रहे हैं कि अब मैंने जो मेहनत किया है उस पर राहुल गांधी अपना अधिकार जमा रहे हैं, राहुल गांधी पूरी विपक्षी एकजुटता को हाईजैक कर लिए हैं, अब मेरी बात कोई नहीं सुन रहा है। अब देखने वाली बात यह है कि क्या 2024 तक ये विपक्ष इसी तरीके से एकजुट रहेगा, जिस तरीके से विपक्ष में 26 पार्टियां हैं, 2024 तक ये 26 पार्टियां रहेंगी या फिर 25 हो जाएंगी, ये तो समय बताएगा। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे जनता जंक्शन।